आज मैं आपके लिए ऐसी ऐसी tips लाई हूँ ना जिसे देखने के बाद ना आप इसे ज़रूर करना चाहेंगे। तो आज का सबसे पहला जो हमारा tips है वे है दूध को लेकर के। दूध तो हम सभी बॉईल करते ही हैं, सुबह हो या शाम, लेकिन जैसे ही दूध बॉईल होता है तो हम क्या करते हैं कि इसे पंखे के नीचे या ऐसे ही छोड़ देते हैं ताकि जो हमारा दूध है अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। लेकिन आप इसे इस तरह से नहीं, इस तरह से ठंडा करें। एक कैसा भी आप थोड़े से बड़े से बर्तन को लें और उसमें ना 1 से 1.5 ग्लास के करीब पानी डाल दें और इसी में दूध को डाल करके 2 से 3 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें। अगर आप दूध को हल्का सा गर्म पीना चाहते हैं तो बस इसे इसी स्टेज पे निकाल लें और पी सकते हैं। और अगर आप फ्रिज में रखना चाहते हैं तो इसे और अच्छी तरह से ठंडा कर लें। 2 से 3 मिनट के बाद आप देखेंगे कि जो जिस पानी में हमने दूध को रखा था वे पानी इतना गर्म हो गया है कि आप इसे टच भी नहीं कर सकते हैं। अब इस पानी को क्या करें, इस पानी में थोड़ा सा नमक डाल दें और अपने हाथ और पैरों की सेकाई कर सकते हैं, जो बहुत ही आराम मिलेगा। या अपने आप kitchen के टॉयल को भी साफ कर सकते हैं। तो देखा ना आपने कि बिना गैस जलाए पानी को किस तरह से गर्म करेंगे, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और जो हमारा नेक्स्ट tips है वे है इस तरह के कंटेनर को लेकर के। इस तरह के विम बार का या कोई भी कंटेनर तो हम सभी के पास रहता है, तो क्या करते हैं उसे फेंक देते हैं। तो डिस्पोज तो आप इसे करें, लेकिन इसे थोड़े से पुराने होने के बाद क्या करें ना कि देखिए इस तरह का कैंडल वगैरह हम तो खरीद लेते हैं, लेकिन इसका जो रैपर होता है तुरंत फट जाता है। तो देखिए हमारे पास ये जो इस तरह का कंटेनर था तो मैंने इसमें रख लिया है। और अगर आपके पास इस तरह का कंटेनर ना हो तो इस तरह का आप विम बार तो ज़रूर खरीदते होंगे, तो आप इसमें ना देखिए इस तरह से आप अपने कैंडल को स्टोर करके रख सकते हैं, ताकि आप जब भी कैंडल को खोजें ना तो बहुत ही आसानी से मिल सके। और जो हमारा नेक्स्ट tips है इस तरह के बोतल को लेकर के। बोतल tips मैंने बहुत डाला है, लेकिन ये tips भी बहुत ही बढ़िया है। क्या करें ना कि बोतल को इस तरह से काट लें, नाइफ को थोड़ा सा गर्म करें और बोतल को ना एक साइड से इस तरह से काट लें। दोनों साइड से काटने की ज़रूरत नहीं है और ये बहुत ही आसानी से कट भी जाएगा। ये देखिए इस तरह से नाइफ को गर्म करके काटेंगे तो बहुत ही आसानी से कट भी जाएगा और बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन करके रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए हमने इसे काट लिया है। तब फिर क्या करें ना कि इसमें आप अपने टूथब्रश को रख लें। आप अगर कहीं सफ़र में जा रहे हैं ना तो बहुत ही काम आएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि बैग जो होता है उसके साइड वाले में तो हम ब्रश रख देते हैं, लेकिन अगर वहाँ पे जगह नहीं हो तो आप इसे इस बोतल में आसानी से अपने ब्रश और अपने इरेजर को इसमें रख सकते हैं। आप इसमें सारे फैमिली के ब्रश को रख सकते हैं। बस बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन करके रेडी है। आप इसे बैग के किसी भी साइड में रखते हैं।
और जो हमारा नेक्स्ट tips है वे है इस तरह के बंद गोभी को लेकर के, जिसे हम पत्ता गोभी या cabbage भी बोलते हैं। बहुत बार हम सोचते हैं कि बंद गोभी को हम फटाफट बारीक बारीक काट लें, लेकिन अगर हम नाइफ से काटते हैं ना तो बहुत ही टाइम लगता है और अच्छी तरह से वो कटता भी नहीं है। फिर क्या करें ना कि आप इस तरह का ग्रेटर को लें। तो ये देखिए इस साइड से हम काटेंगे जहाँ बिल्कुल प्लेन हो, तो बस बंद गोभी को 4 भाग में काट लें और इसे ना बहुत आसानी से इस तरह से काटते जाएं। तो देखेंगे कि बहुत ही बारीक आपका बंद गोभी और मिनटों में कट करके रेडी हो गया है। अगर आपके पास प्लास्टिक वाला ग्रेटर हो ना तो उससे भी आप इसे काट सकते हैं। यहाँ देखिए कितना बारीक सा ये बंद गोभी कट करके रेडी हो गया है और इसे काटने में बिल्कुल भी टाइम भी नहीं लगा है। और इस तरह से बारीक कटे हुए बंद गोभी से ना आप चिल्ला या सब्जी बनाना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे अपने मैगी या चाउमीन में भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर हमने देखिए मिनटों में सारे बंद गोभी को काट लिया है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें। और जो हमारा नेक्स्ट tips है वे है ब्रेड को लेकर के। ब्रेड तो हम सभी खरीदते हैं, लेकिन आप जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, आप उसे सबसे पहले नहीं खाएं। जो बीच वाला हिस्सा होता है ना, जो बीच वाले स्लाइस होता है, आप उसे सबसे पहले ख़त्म करें। जो ब्रेड का ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, वे ब्रेड को ढकने के लिए होता है। इससे ना आपका जो ब्रेड होता है बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। और ब्रेड जब भी आप यूज़ कर लें, ऊपर वाले हिस्सा को इस तरह से ढक दें और उसमें गार्डर लगा दें या क्लिप, और उसे ना फ्रीजर में रख दें। जहां आप आइस जमाते हैं वहीं पर ब्रेड को रखें। इससे जो आपका ब्रेड है ना बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। और जब भी आपको ब्रेड खाना हो इसे 10 मिनट पहले निकाल लें, तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई करके देखें। और जो हमारा नेक्स्ट tips है वे है नींबू को लेकर के। नींबू हम सभी कभी कभी बहुत ज़्यादा मात्रा में ख़रीद के लाते हैं तो वे क्या होता है, ख़राब होने लगता है। मैंने नींबू का और एक वीडियो डाला था, आप वैसे भी रख सकते हैं और आप अगर उस तरह से नहीं रख सकते हैं तो आप नींबू को इस तरह से रखें। इस तरह का जो न्यूज़पेपर होता है आप उसे लें, छोटे छोटे टुकड़ों में इसे इस तरह से कट कर लें। आप कोई भी पुराना अखबार को लें और क्या करें ना कि एक नींबू को लें और नींबू को इस तरह से फोल्ड कर लें। और बस इस तरह से अच्छी तरह से फोल्ड करने के बाद क्या करें कि एक कंटेनर लें और कंटेनर में नींबू को इस तरह से रख दें। इस तरह से अगर आप नींबू को रखेंगे ना तो आपका नींबू है ना 4 से 5 महीना तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप इस तरह का कंटेनर या टिफ़िन बॉक्स कुछ भी ले सकते हैं। मैंने इस तरह से नींबू को 2-3 तरह से स्टोर करके रखा और वे नींबू जो है ना बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ, तो मैं सोची चलिए आपके साथ शेयर करती हूँ। और इसी तरह से सारे नींबू को फोल्ड कर लें और इसके लीड को अच्छी तरह से लगा करके ना इसे क्या करें कि फ्रिज में रख दें। देखेंगे कि आपका नींबू बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें।